अब हम लोग बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 3 क्लास 6 NCERT की तरफ। ठीक है, तो देखिए इसमें हम लोग जानेंगे सेपरेशन ऑफ सब्सटेंस, मतलब कोई चीज़ों को सब सेपरेट करना है। वैसे देखिए सेपरेशन का जो इंपॉर्टेंस है आप समझ सकते हो, आप NCERT पढ़ रहे हो तो आपको पता होगा, ये मान लो अगर 6 पेजेस की बुक है, 6 पेजेस की एक चैप्टर है, ठीक है, तो आप उसमें से एक्टिविटीज़ सेगमेंट को हटा सकते हो, जो कुछ लोकल ग्रेव एग्जाम्पल्स दे रखे हैं उसको रिमूव कर सकते हो। तो ये मेरा काम है, मैं उसको कर रहा हूँ। कंडेंस करके जो टॉपिक्स होते हैं, जो फेवरेबल आउटकम्स होंगे वो मैं आपके सामने ला के रख दूंगा, उससे आप काफ़ी बेनिफिट ले सकते हो। ठीक है, आपको बहुत मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन एक NCERT की बुक अगर आप अपने पास रखोगे तो एटलीस्ट जो भी मैं बोल रहा हूँ उसको एक बार फिर से रिविजिट कर सकते हो। नोट्स मैं प्रोवाइड करूँगा, एक बार मैं सिक्स टू ट्वेल्थ खत्म कर दूँ फिर मैं नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं सेपरेशन ऑफ सब्सटेंस की। इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि इससे एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। चलिए हम लोग अगर अपने डेली लाइफ में देखेंगे ना तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो मिक्स्ड होती हैं, और जो मिक्सचर्स बनता है मटेरियल्स का उसको सेपरेट करने की ज़रूरत पड़ती है। जैसे हम लोग जो लीव्स को सेपरेट करते हैं लिक्विड से एक, एक स्ट्रेनर यूज़ करके, अगर हमें टी बनाना है तो आप देख सकते हो। ठीक है, इसी तरीके से बहुत सारे चीज़ों को सेपरेट करना पड़ता है। जैसे मिल्क से अगर हमें बटर को बाहर निकालना है तो एक चर्निंग प्रोसेस होता है, वो हमें कैरी आउट करना पड़ेगा। ठीक है, इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको परफॉर्म करना पड़ेगा टू सेपरेट एनीथिंग। जैसे अगर आपको मान लो स्टोन्स को सेपरेट करना है आइस से, तो या फिर मिल्क को चर्न करता है करना है बटर ऑब्टेन करने के लिए, या फिर टी को टी लीफ से अलग करना है। <clears throat> क्लियर है? तो ना हम लोग जो भी काम करते हैं, सेपरेशन करते हैं, उसमें बहुत सारे कुछ कुछ प्रोसेसेस होते हैं। NCERT में उन प्रोसेस के बारे में अच्छे से एक्सप्लेनेशन दे रखा है, और उन प्रोसेसेस को यूज़ करके बहुत सारे कमीशंस क्वेश्चंस को फ्रेम करते रहते हैं। जैसे वो प्रोसेस कौन-कौन सा हो सकता है, एक तो हैंड पिकिंग हो गया, सबसे ईजी, चलो हाथ से ही सेपरेट कर देते हैं। फिर थ्रेसिंग होता है, विनोइंग होता है, सीविंग होता है, सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन एंड फिल्टरेशन होता है, फिर एवोपरेशन मेथड होता है, ऑन और भी बहुत सारा तरीका है। <clears throat> तो हम लोग वन बाय वन करके इसको एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग हैंड पिकिंग की बात करें, सीधी सी बात है, डायरेक्टली रिमूव कर देना है, बहुत ज़्यादा इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। जब हम लोग हैंड पिकिंग मेथड को यूज़ करते हैं ना, तो हमको स्लाइटली लार्जर साइज इंप्योरिटीज़ को रिमूव करना होता है। जैसे मान लो या तो स्टोन हो जाए या हस्क हो जाए किसी वीट या राइस के प्लेट से। हस्क मतलब उसी की छिलके को समझ सकते हो आप। स्टोन छोटे छोटे कंकर्स हो गए जो आपके आई से विजिबल है, उसको आपको निकालना है, और थोड़े वो बड़े साइज में है। जो पीसेस ऑफ डर्ट हो गए वो भी। <clears throat> अगर इन इम्प्योरिटीज़ की बात करें तो आप देख सकते हो ये जो भाई साहब हैं वो हैंड पिक कर रहे हैं स्टोन्स को फ्रॉम ग्रेन। सिंपल सा प्रोसेस है हैंड पिकिंग का, ठीक है। तो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं होगा वैसे इम्प्योरिटीज़ का, आपके जो भी आप चीज़ों से सेपरेट कर रहे हो उसमें क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं होगा, नहीं तो ये भी एक टीडियस टास्क हो जाएगा। तो ये एक कन्वीनियंट मेथड है हैंड पिकिंग। क्लियर है? चलिए अब हम लोग हैंड पिकिंग में करते क्या है, डायरेक्टली रिमूव कर दिया हैंड से। उसके बाद हम लोग यूज़ करते हैं बेसिक चीज़ों को, जो भी हमें वेस्ट है उसको रिमूव करके इसको थ्रू आउट कर, थ्रो आउट कर देंगे। तो हमारा काम हो गया बेसिक हैंड पिकिंग का। अब हम लोग बात करते हैं सेकंड इंपॉर्टेंट is threshing. अगर हम लोग थ्रेसिंग की बात करें तो इसमें आखिर हम लोग करते क्या हैं, ठीक है, एक मिनट, हाँ, इसमें हम लोग करते क्या है बेसिकली, बेसिकली जो प्लांट के स्टॉक्स होते हैं उसको हम लोग बीट करते हैं, बीटन करते हैं, ताकि जो भी उसके, जैसे मान लो ये प्लांट है, ठीक है, इसमें प्लांट के सीड्स लगे हैं, आप देखे होंगे अगर वीट एंड राइस को, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, उसको झटके देते हैं और इसके साथ साथ ग्रेन सीड्स जो होते हैं उसको हम लोग फ्री करते हैं, ग्रेन सीड्स को, ग्रेन्स को फ्री करते हैं। मान लो एक बंडल ऑफ वीट है या फिर पैडी स्टॉक है, गठरी, जो कि आप देखते होंगे जैसे हार्वेस्ट हुआ तो फील्ड में ऐसे छोड़ के चले जाते हैं। तो जैसे ही वो ड्राई हो जाता है सन की मदद से, उसको हम लोग उससे सेपरेट करते हैं, <clears throat> ठीक है। सिंपल सा मेथड है। अगर हम लोग थ्रेसिंग कर रहे हैं तो हम लोग उस दानों को सेपरेट कर रहे हैं उस पेड़ से, उस प्लांट से। आप चाहो तो अगर बहुत बड़ी फील्ड है आपकी, पैडी फील्ड या वीट फील्ड, तो आप एक और काम कर सकते हो, इसको बुलक की मदद से या फिर मशीन की मदद से कर सकते हो। उस मशीन को थ्रेशर कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा थ्रेसिंग प्रोसेस, आप देख सकते हो थ्रेसिंग प्रोसेस, ठीक है। ये भाई साहब थ्रेसिंग प्रोसेस को परफॉर्म कर रहे हैं। तो थ्रेसिंग और हैंड पिकिंग तो हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग बात करते हैं विनोइंग की। एग्जाम में आपको यहां से क्वेश्चन बनता है, विनोइंग प्रोसेस क्या होता है भाई। बेसिकली विनोइंग में क्या करते हैं हम लोग, सेपरेट करते हैं हेवियर एंड लाइटर कंपोनेंट को, हेवियर एंड लाइटर कंपोनेंट को अलग-अलग करते हैं। आप देख सकते हो डायरेक्टली रिटर्न यहाँ।
<clears throat> हेवियर एंड लाइटर कंपोनेंट को मिक्सचर से अलग करते हैं। तो विनोइंग जो ना बहुत ही ज़्यादा मैजिकल चीज़ नहीं है। अब सिंपल सा काम करना, देखो इनको, देखो ये कैसे कर रही हैं विनोइंग प्रोसेस। अगर हम लोग विनोइंग प्रोसेस को देखते हैं तो काफ़ी सिंपल वे में हेवियर एंड लाइटर कंपोनेंट को अलग किया जा रहा है। किसकी मदद से? विंड की मदद से, या फिर आप एयर को ब्लो कर लो। आप यहाँ पे एक फ़ैन भी लगा के कर सकते थे ये काम, जरूरी नहीं है कि वो एयर ब्लो होना ही चाहिए। यहाँ से आप फ़ैन ब्लो कर लो, उससे भी हो जाएगा। हेवियर कंपोनेंट नीचे की तरफ फॉल करेगा, लाइटर कंपोनेंट जो हस्क होता है वो बाहर की तरफ चला जाएगा। सूप जो हो गया, एक सिंपल सा एक हैंडमेड चीज़ होता है जिससे हम लोग सेपरेशन का काम कर सकते हैं आराम से। ग्रेन्स जो हमें, जो हमारा एक्चुअल प्रोडक्ट है वो यहाँ रह जाएगा, क्योंकि ग्रेन जो है वो हेवियर है हस्क से। <clears throat> तो ये हो गया आपको विनोइंग, बहुत ही बेसिक प्रोसेस। अब बात करते हैं हम लोग अपने तीसरे प्रोसेस की तरफ से, सीविंग उसको कहते हैं। सीविंग को समझते हैं आखिर सीविंग होता क्या है, ठीक है। बेसिकली हम लोग सीविंग में क्या करते हैं ना, वैसे पार्टिकल्स को सेपरेट करते हैं, वैसे पार्टिकल को सेपरेट करते हैं या वैसे कंपोनेंट को सेपरेट करते हैं जो डिफरेंट साइजेस के होंगे। आप देख सकते हो इनको पेबल्स और स्टोन्स को रिमूव किया जा रहा है सैंड से, पेबल्स एंड स्टोन को रिमूव किया जा रहा है सैंड से बाय सीविंग प्रोसेस, ठीक है, सिंपल है। बेसिकली अगर हम लोग सीविंग की बात करें तो फाइन पार्ट, अब जैसे ये इन्होंने एक, एक छलनी जैसा ले रखा है मान लो, जिससे ये फाइन पार्टिकल्स तो नीचे गिर जा रहे हैं, फाइन पार्टिकल्स, और जो बड़े बड़े पार्टिकल्स हैं, ग्रैनुअल्स हो गए, पेबल्स हो गए, स्टोन्स हो गए, वो बाहर की तरफ रह जा रहे हैं, आप देख सकते हो, ठीक है। तो हम लोग बेसिकली इसमें यही करेंगे, जो फाइन पार्टिकल्स होंगे वो सीव, सीव इस, इसी अरेंजमेंट को सीविंग कहते हैं, सीव कहते हैं। तो सीव के थ्रू, होल्स के थ्रू बाहर की तरफ गिर जाते हैं और जो बिगर इंप्योरिटीज होते हैं वो बाहर, वो उसको हम लोग सेपरेट कर पाते हैं, ठीक है। बेसिकली इसको हम लोग यूज़ करते हैं स्टोन के पीसेस को हटाने के लिए, स्टॉक को हटाने के लिए, हस्क को हटाने के लिए, जो कि वीट में बच जाता है थ्रेसिंग और विनोइंग के बाद भी। कंस्ट्रक्शन में तो यूज़ करते ही हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सीविंग प्रोसेस। <clears throat> अब हम लोग बात करेंगे सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन एंड फिल्ट्रेशन। देखिए सेडिमेंटेशन तो आप सुनते आ रहे होंगे काफ़ी दिनों से, डिकेंटेशन एंड फिल्ट्रेशन की बात करेंगे अभी। सेडिमेंटेशन बेसिकली ये जो प्रोसेस है, आप सीविंग यहाँ भी देख सकते हो किस तरीके से सीव किया जा रहा है। फाइन पार्टिकल्स को यहाँ निकाल दिया जा रहा है, जो बिगर पार्टिकल्स हैं उनको यहाँ पे सेपरेट आउट करके बाद में थ्रो कर दिया जाएगा।
ठीक है, तो अगर हम लोग सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन एंड फिल्टरेशन की बात करें तो इस केस में हम लोग सेपरेट करते हैं लाइटर इंप्योरिटीज को। इस बात को ध्यान रखना है आपको। बेसिकली हम लोग लाइटर इंप्योरिटीज की बात करते हैं सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन एंड फिल्ट्रेशन के केस में, जिसको आप विनोइंग या हैंड पिकिंग प्रोसेस से आप अलग नहीं कर पाओगे, उसको हम लोग sedimentation, decantation and filtration use करेंगे। उसमें बेसिकली क्या होता है, जब हेवियर कंपोनेंट होता है ना किसी भी मिक्सचर में सेटल्ड हो जाता है, जैसे मान लो कोई एक मिक्सचर है, मान लो कोई एक मिक्सचर है, ठीक है, कुछ एक हम लोगों ने मग ले लिया, उसमें हेवियर पार्टिकल्स हैं और कुछ लाइटर पार्टिकल्स भी हैं। लाइटर पार्टिकल्स को आप समझ लो ये इस तरीके का मिक्स है, लाइटर है। आप क्या करोगे, इसमें पानी डाल दो, पानी डाल दिए, चलो पानी डालने के बाद हमें ये तो पता चल गया कि ये पानी का लेवल ऊपर आ गया तो लाइटर पार्टिकल ऊपर आ जाएगा, तो हेवियर पार्टिकल नीचे की तरफ सेटल्ड हो जाएगा। तो settling down of heavier particle on the base and lighter particle on the top level, इसी को बेसिक सेडिमेंटेशन कह लो आप। तो जो फिर हम लोग क्या करेंगे, वाटर को जो भी डस्ट पार्टिकल होगा, जो छोटे-छोटे लाइटर पार्टिकल्स होंगे, उसके साथ अगर हम लोग उसको रिमूव कर दें तो उस रिमूवल के प्रोसेस को कहते हैं डिकेंटेशन। आपने वाटर मिलाया तो सेडिमेंटेशन हो गया, सेटल डाउन हो गया हेवियर पार्टिकल। अब आप क्या कर रहे हो, उस वाटर को लाइटर पार्टिकल के साथ रिमूव कर दे रहे हो, तो वो हो गया डिकेंटेशन। भाई आप इसको यूज कहाँ करोगे, सेम प्रोसेस आप यूज कर सकते हो। दो डिफरेंट अगर लिक्विड मिक्सचर है जो कि इमिसेबल है, इमिसेबल का मतलब आपस में मिक्स नहीं हो पा रहा है, जैसे ऑयल प्लस वाटर, आप अगर ऑयल मिक्स करोगे, वाटर मिक्स करोगे तो ऑयल ऊपर की तरफ फ्लोट हो जाएगा, तो आप उसको सेपरेट आउट कर सकते हो फिल्टर यूज करके। ठीक है, तो ये एक तरीका है। <clears throat> तो आपने सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन समझ लिया। अब हम लोग बात करेंगे फिल्टरेशन प्रोसेस की। ठीक है, सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन जितनी भी चीज़ें थी इसमें उसको मैंने रूल्ड आउट करके जो भी पॉइंट्स मुझे थे मैंने इसमें आपको बता दिया है। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात करते हैं सिंपल सा फिल्टरेशन प्रोसेस। फिल्ट्रेशन प्रोसेस किस तरह काम करेगा? फिल्ट्रेशन में आप सेपरेट करोगे सॉलिड्स को लिक्विड या गैस से। सॉलिड को सेपरेट करना, इसको हटाना है किससे, तो या तो लिक्विड से या गैस से। यही करेगा फिल्ट्रेशन का मेन काम।
ठीक है, सिंपल सा है। अब हम लोग बात करेंगे इवेपोरेशन। ठीक है, इवेपोरेशन की बात कर लेते हैं। वैसे प्रोसेस को कहते हैं जहां पे वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाए, वाटर जो है वो वेपर में कन्वर्ट हो जाए। ये एक एग्जाम्पल है आपको इवेपोरेशन का। अगर मान लीजिए सी वाटर की बात कर लेते हैं हम लोग, तो बहुत सारे सॉल्ट के कंपोनेंट उसमें मिक्स्ड होते हैं, जैसे कॉमन सॉल्ट हो गए। जब हम लोग सी वाटर को एक सैलो पिट्स में या फिर उसको हम लोग एक जगह पे हीट करें, या फिर किसी मान लीजिए वो ऐसे एक सैलो पिट था, उसमें सी वाटर आके स्टोर हो गया, हो गया कहीं से टाइड वाइड से आके, फिर यहाँ पे क्या हुआ, एवोपरेशन हुआ। किसकी वजह से? सन की वजह से। सन की वजह से इवोपरेशन हुआ तो वाटर एक कंपोनेंट ऊपर जाने लगे। फिर जब वाटर हीट हुआ सनलाइट की वजह से, तो धीरे धीरे ये वाटर वेपर में कन्वर्ट होने लगा। जब ये वाटर वेपर में कन्वर्ट होने लगा, जो प्रोसेस हो रहा है एवोपरेशन हुआ, कुछ समय के बाद वाटर सारे इवोपरेट हो जाएगी और पीछे छोड़ जाएगी सॉल्ट। ठीक है, तो इवोपरेशन प्रोसेस से हम लोग सॉल्ट के को भी एक्सट्रैक्ट करते हैं। समझ में आ गया होगा। अगर हम लोग बहुत सारे डिफरेंट सब्सटेंस जो मिक्स्ड हैं किसी मिक्सचर में, जैसे सॉल्ट हो गया और वाटर मिक्सचर हो गया, उसको सेपरेट कर सकते हो आप डिकेंटेशन से, फिल्टरेशन से, इवोपरेशन से, कंडेंसेशन से। कंडेंसेशन क्या प्रोसेस हो गया? कंडेंसेशन एक सिंपल सा प्रोसेस है जहां वाटर वेपर को फिर से हम लोग लिक्विड में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो प्रोसेस आप यूज कर सकते हो अपने डेली लाइफ से, जो भी चीज़ें आपको मिलती है उसको आप फिर से कर लो, रिटर्न कर लो। जैसे आप फिल्टरेशन एक फिल्टर पेपर को यूज़ करके भी कर सकते हो। एक सॉल्ट वाटर है उसको आप बीकर में यूज़ करके हीट कर रहे हो, यहाँ से भी आप इवोपरेट करा के नीचे जो इसके फ्लास्क पे जो होगा वो आपको सॉल्ट मिल जाएगा। <clears throat> समझ में आ रही है? अब देखिए यहाँ पे सेडिमेंटेशन एंड डिकेंटेशन यूज करके दो कंपोनेंट किसी मिक्सचर को, को सेपरेट किया जा रहा है। मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको डिकेंटेशन क्या है, सेडिमेंटेशन क्या है, इसमें तो कोई समझने वाली बात है नहीं। अब क्लियर है। अब हम लोग बात करते हैं कंडेंसेशन, ऑलरेडी हम लोगों ने बात कर लिया, reverse of evaporation you can say. ठीक है, देखिए ऐसे ही ऑब्टेन किया जाता है सॉल्ट को सी वाटर से, ऐसे एक, एक, एक तरीके से बेरा बना दिया गया, ये पानी यहाँ आया और यहाँ पे एक्युमुलेट हो गया, फिर धीरे धीरे एवोपरेट होने लगा और वो सॉल्ट को पीछे छोड़ के चला गया। ठीक है, कंडेंसेशन क्या है? कुछ भी नहीं है। आप एक फ्लास्क चढ़ा रखे हो, गैस पे, यहाँ से वाटर वेपर जा रहा है ऊपर, आप क्या करो, एक, एक ढक्कन से इसको कवर कर दो, ढक्कन को उठा के देखना जो वेपर होते हैं वो लिक्विड फॉर्म में आ जाएंगे, उसी को कहते हैं कंडेंस, कंडेंस्ड फॉर्म में आ गया वो, ठीक है। तो ये था हमारा जो बेसिक एक्टिविटीज़ होगा, उसको आप खुद देख लीजिएगा, एक्टिविटीज़ जानने की जरूरत नहीं है, आप देख लो evaporation and condensation process, evaporation यहाँ हो रहा है और इसको अगर हम लोग यूज़ कर ले तो ये कंडेंसेट हो जा रहा है, ठीक है। अब ये जानने वाली बात है कि क्या हम लोग पानी में क्या किसी भी अमाउंट के सब्सटेंस को डिसॉल्व कर सकते हैं? क्या जो पानी है वो एक ब्लैक होल है? क्या वो ब्लैक होल है जो आप जो भी चीज़ चाहोगे उसको डिसॉल्व कर दोगे? हाँ, ये पॉसिबल नहीं है। एक टर्म होता है इक्विलिब्रियम पॉइंट। उस टर्म का मतलब ये होता है ना कि हर एक लिक्विड की, हर एक, अगर मान लो वाटर की बात करते हैं तो एक लिमिट होती है सॉल्युबिलिटी की। The dissociation of any substance in water वो डिपेंड करता है कि आप कितने अमाउंट ऑफ सब्सटेंस यूज कर रहे हो और कितनी वॉल्यूम ऑफ वाटर यूज कर रहे हो। <clears throat> समझ रहे हो? एक पॉइंट आएगा इक्विलिब्रियम का जहां पे आप कुछ भी उसमें ऐड कर लो वो मिक्स नहीं होगा। इक्विलिब्रियम कहने का क्या मतलब होता है? इक्विलिब्रियम कहने का क्या मतलब होता है, या फिर आप सैचुरेशन पॉइंट कह सकते हो, यहाँ पे ज़्यादा एप्ट होगा। मतलब वाटर जो होता है वो डिसॉल्विंग कैपेसिटी को बोल रहा है, भाई अब बस कर, अब I can't take it any more, we need a break. ठीक है, पानी कह रहा है कि अब मुझे ब्रेक चाहिए, अब मैं बहुत मिल गया आपसे, अब मुझे थोड़ा आपसे दूरी बनाना है। तो आप उसके बाद कितना भी चीनी डालते रहो, कितने भी शुगर डालते रहो, मिक्स ही नहीं होगा उसमें। तो आप कह सकते हो मैजिक है ये, मैजिक नहीं है, ये सैचुरेटिंग पॉइंट ऑफ वाटर हो गया, जहां पे आप इतने ही सॉल्यूट को डाल के, सॉल्यूट सॉल्वेंट की बात हम लोग फिर से अलग से सेपरेट से कर लेंगे, इतने ही पॉइंट में आप कर सकते हो। ठीक है, तो एक सॉल्यूशन को आप सैचुरेटेड तब बोलोगे क्योंकि उसके बाद, उस पॉइंट के बाद आप कुछ भी उसमें ऐड करो वो उसमें डिसॉल्व नहीं होगा, तो वो सैचुरेटेड सॉल्यूशन है। <clears throat> लेकिन क्या आप सैचुरेशन को डिस्टर्ब कर सकते हो? आप मान लो एक ग्लास पानी था, उसमें 5 ग्राम नमक मिला सकते थे, क्या मैं कह सकता हूं कि कोई बात नहीं है, आप 10 ग्राम लेके आओ, मैं मिला दूंगा सेम अमाउंट ऑफ वाटर में? मैं कह सकता हूं, क्योंकि मुझे पता है अगर मैं इस पानी को हीट करूं, अगर मैं इस वाटर को हीट करता हूं तो रैंडमनेस इस पार्टिकल, इस, इस वाटर के मॉलिक्यूल्स का बढ़ जाएगा बिकॉज ऑफ एवापोरेशन। तो मैं कुछ जुगाड़ लगा सकता हूं जिससे क्या होगा, क्वांटिटी इंक्रीज की जा सकती है। या तो हीट कर दो या वाटर वॉल्यूम बढ़ा दो।
ठीक है, चलिए और एक चीज़ और लास्ट पॉइंट मैं ऐड कर देता हूँ कि जो, जो भी कंपोनेंट ऐड हो रही है ना, वो सॉल्ट अलग, मान लो 5 ग्राम ऐड हो जा रही है, तो हो सकता है जो हम लोग चीनी लेंगे तो वो 10 ग्राम ऐड हो जाए। अलग अलग चीज़ें अलग अलग तरीके से डिजॉल्व करती हैं, डिफरेंट डिफरेंट लिक्विड में अलग अलग तरीके से बिहेव करती हैं। ठीक है, तो आप इस पूरे चैप्टर से churning, condensation, decantation, evaporation, filtration, hand picking, saturated solution, sedimentation, sieving, solution, threshing, winnowing, मुझे नहीं लगता है कि मैंने इसमें से एक भी पॉइंट मिस किया है। ठीक है, एक भी पॉइंट मिस नहीं है। तो आप आराम से इंजॉय करो लेक्चर्स को, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। नोट्स मिलेगा, नोट्स पे टाइम लगेगा, मुझे मेहनत करना पड़ेगा, काफ़ी ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा नोट्स पे, क्योंकि मैं पढ़ाने पे तो डायरेक्ट पढ़ा दे रहा हूँ, लेकिन नोट्स बनाना पड़ेगा मुझे इंडिविजुअली खुद से अकेला, और मेरे पास, मेरे पास कोई टीम नहीं है, मैं खुद अकेले काम करता हूँ। ठीक है, तो आप इससे अगर बेनिफिट ले रहे हो तो उसको शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फैमिली के साथ, किसी के भी साथ कर सकते हो। ठीक है, तो और आगे चलते हैं हमारे लेसन नंबर 4 के पास। ठीक है, तो हमारा separation of substance is over. अब हम लोग फर्दर मूव करते हैं chapter number 4 class 6 general science NCERT की चैप्टर नंबर 4 पे, getting to know our plants. ठीक है, देखिए सबसे पहले तो ये जानिए, देखिए ये, ये जो इमेज दे रखा है नेचुरल वॉक, नेचर वॉक, कितना बहुत ही खूबसूरत इमेज दे रखा है। ठीक है, तो NCERT पढ़ने का एक तो चीज़ है कि आपका फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन काफ़ी आ जाएगा, प्लस आपको थोड़ा सा ना कम बर्डन फील होगा NCERT पढ़ने से। और NCERT अगर आप करके जा रहे हो तो आपको बहुत सारे एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को इससे मिलेंगे। अब तो बहुत सारे आप यूपीएससी देख लो या स्टेट पीसीएस देख लो, वहाँ पर डायरेक्टली कॉपी करते हैं क्वेश्चन को यहाँ से। ठीक है, उनको लगता है ये काफ़ी, मतलब ये जो बेसिक सोर्स है वो काफ़ी ज़्यादा इसकी रीच है। ठीक है, चलिए तो पहले बात कर लेते हैं, अगर हम लोग प्लांट्स की बात कर लें तो प्लांट जो है एक लिविंग थिंग्स है जो ग्रो करती है सॉइल पे, और उसके बहुत सारे वेरियस पार्ट्स होते हैं, जैसे स्टेम हो गया, रूट हो गया, और लीव्स हो गए, फ्लावर्स एंड फ्रूट्स हो गए। आप देख सकते हो एक हमारा पार्ट ऑफ द प्लांट का सिस्टम दे रखा है, उसमें बेसिकली एक रूट सिस्टम दे रखा है आपको बिनिथ द, आप सॉइल के नीचे वाले पार्ट को देखिए, और ऊपर दे रखा है सूट सिस्टम। ठीक है, नीचे हो गया रूट सिस्टम, ऊपर हो गया सूट सिस्टम। रूट सिस्टम में देखिए तो आप एक प्राइमरी रूट है जो कि प्राइमरी सोर्स होगा रूट सिस्टम का। ठीक है, उसमें आपको सेकेंडरी जो ट्रांसपेरेंट जो सेकेंडरी ब्रांचेस निकल रखी है वो हो गई सेकेंडरी रूट। तो primary root system consist of primary root and secondary root system. अगर हम लोग सूट सिस्टम की बात कर ले, मतलब अगर हमें मूव करना है upper part of the plant में, तो आपको उसमें दिखेगा बर्ड्स, बर्ड्स देख सकते हो आप, छोटे छोटे जो बडिंग प्रोसेस होते हैं वो, लीफ देख लीजिए, स्टेम तना हो गया, फ्रूट हो गया, फ्लावर हो गया, नोड नोड हो गया मतलब जहाँ पे ये कनेक्ट हो रहा है, इंटरनोड हो गया बिटवीन टू नोड्स, ठीक है, ये हो गया। तो ये सारे पार्ट्स हो गए हमारे प्लांट के। क्लियर है। फ्लावर की बात कर ले तो ये आपको रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। लीफ की बात कर ले तो ये फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को परफॉर्म करते हैं। फ्रूट्स की बात कर लें तो ये बेसिकली सीड्स को प्रोटेक्ट करते हैं। फ्रूट का मेन काम होता है सीड्स के को प्रोटेक्शन का। इस बात को सुनकर चौंकिएगा मत, ठीक है। स्टेम की बात कर लेते हैं तो वो सपोर्ट करते हैं प्लांट को, मैकेनिकल सपोर्ट देते हैं as well as external support भी देते हैं। रूट्स की बात कर ले तो ये वाटर एंड मिनरल्स को एब्जॉर्ब करते हैं, वाटर एंड मिनरल्स को एब्जॉर्ब करते हैं। तो ये चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा। इन इस छोटे से पेज में यही सारी इन्फॉर्मेशन थी, इसको मैंने एक्सट्रैक्ट करके आपके सामने ला के रख दिया, ठीक है। अब देखिए हर्ब्स, सर्ब्स एंड ट्रीज के बारे में जानते हैं थोड़ा बहुत, बहुत कुछ इसमें जानने की जरूरत भी नहीं है। देखिए जो बेसिकली जो प्लांट्स का या फिर हर्ब्स का, सर्ब्स का जो कैरेक्टरिस्टिक होता है ना, उस बेसिस पे आप क्लासीफाई कर सकते हो किसी भी फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक देख करके कि वो हर्ब है, सर्ब्स है या फिर ट्री है। आप देखो ये फिगर देखते हैं हम लोग, ये जो ए है ये, ये हो गया हर्ब, बी हो गया सर्ब और सी हो गया ट्री। आपको देख के कुछ पता चल रहा है डिफरेंसेस, तो हम लोग उस डिफरेंसेस को समझते हैं। सीधी सी बात है, अगर हम लोग हर्ब्स की बात करेंगे, हर्ब्स की बात करेंगे तो ग्रीनी प्लांट होगा और बहुत ही टेंडर स्टेम होंगे उसके, बहुत ही कमजोर लचीले स्टेम्स होंगे। टेंडर स्टेम इसकी कैरेक्टरिस्टिक होती है। बेसिकली ये शॉर्ट्स होते हैं, आपको छोटे-छोटे होंगे और बहुत सारे ब्रांचेस नहीं होंगे या फिर ना के बराबर ब्रांचेस होंगे। आप 4.3 फिगर जो है आप उसको देख के समझ सकते हो। कभी तो हर्ब्स की बात कर रहे थे ना, तो वो ये वाली फिगर है, सॉरी मैंने आपको बी बता दिया। हर्ब्स ये है, देखो टेंडर स्टेम होगा उसका और ब्रांचेस काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड नहीं होंगे, स्मूथ ब्रांचेस होंगे, ठीक है। तो ये हर्ब्स हो गया। अगर हम लोग कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिसमें ब्रांचेस उसके बेस पे अच्छे से डेवलप हो जाते हैं स्टेम के फॉर्म में। स्टेम जो होते हैं वो हार्ड होते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा ठीक नहीं होंगे, वैसे वैसे प्लांट्स को सब कहेंगे, ठीक है। वैसे प्लांट्स जिसके स्टेम तो डेवलप करते हैं, हार्ड होते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा मोटे मोटे नहीं होते हैं, ज़्यादा ठीक नहीं होंगे, उनको हम लोग सर्व्स कहते हैं। आप देख सकते हो इन फिगर्स को, स्टेम्स तो डेवलप किया है, बिल्कुल किया है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है, ठीक है। चलिए, तो ये सब हो गए। कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो बहुत ही टॉल होते हैं, स्ट्रांग होते हैं, हार्ड होते हैं और उनके स्टेम्स भी थिकर होते हैं, ठीक है। उसे वैसे प्लांट्स को आप ट्रीज कह सकते हो। तो मैंने बेसिक लैंग्वेज में हर्ब्स, सर्व्स एंड ट्रीज को बता दिया। देखो बहुत सारा ये चीज़ें तो लगती है काफ़ी बेसिक है, लेकिन बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनको ये पता नहीं होता है, ठीक है, और जानने की जरूरत नहीं पड़ती कभी। लेकिन हाँ, अगर आप NCERT को डिमेंसिफाई करना चाहते हो, सिंप्लीफाई करना चाहते हो, तो आपको इन चीज़ों को समझना पड़ेगा। क्लियर है? चलिए, तो बेसिक अगर हम लोग रिवीजन करने की बात करें तो हर्ब्स क्या होता है? प्लांट, वैसे प्लांट्स जो ग्रीन एंड टेंडर स्टेम्स के होते हैं, यूजुअली छोटे होंगे और बहुत सारे उनके ब्रांचेज नहीं होंगे, जैसे सनफ्लावर हो गया, ये भी एक हर्ब्स का एग्जाम्पल है। अगर हम लोग सर्ब्स की बात कर लें तो प्लांट जिनके ब्रांचेस बेस के पास ही होते हैं, स्टेम भी होते हैं, लेकिन स्टेम हार्ड तो होते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा थिक नहीं होते हैं, जैसे लेमन ट्री हो गया, ठीक है। अगर हम लोग ट्रीज़ की बात कर ले तो उसका एग्जाम्पल तो मैंगो है, आप जान सकते हो। अब हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं क्रीपर्स पे, ठीक है। क्रीपर्स एंड क्लाइंबर्स को समझते हैं, फिर हम लोग आगे आगे बढ़ेंगे धीरे धीरे। क्रीपर्स एंड क्लाइंबर्स को समझते हैं। अगर हम लोग क्रीपर्स की बात कर लें तो फिगर 4.4 पे चलते हैं। चलिए, ये हो गए क्रीपर्स, ये हो गए क्लाइंबर्स, ठीक है। क्लाइंबर्स तो आप देख रहे हो क्लाइंब कर रहे हैं ऊपर की तरफ, और क्रीपर्स जो हो रहे हैं वो फैल जा रहे हैं। तो क्रीपर्स को समझते हैं वैसे प्लांट्स जिनके स्टेम काफ़ी वीक होते हैं, जिनके स्टेम काफ़ी वीक होंगे और वो खुद पे खुद खड़े नहीं हो सकते हैं और वो ज़मीन पे फैलेंगे। ये देख लो आप, पूरे के पूरे ज़मीन पे फैलेंगे ये, लेकिन वो स्टैंड अवे नहीं हो सकते हैं। जैसे मनी प्लांट हो गया ये। अब अगर हम लोग सब्स को जान लेते हैं, तो सॉरी क्लाइंबर्स को जान लेते हैं, वैसे प्लांट्स जो सपोर्ट्स लेते हैं क्लाइंब अप करने के लिए, ठीक है, जैसे ग्रेप्स हो गए, क्लियर है। अब हम लोग कुछ समझते हैं major parts of the plant में। तो मेजर पार्ट्स ऑफ प्लांट में सबसे पहले तो हम लोग स्टेम ही जानेंगे। स्टेम, स्टेम को समझते हैं। चलिए, स्टेम जो होता है वो लीव्स को कैरी आउट करता है, वो लीव्स को अपने साथ अटैच, अटैच करता है, ठीक है। दूसरी चीज़ें हम लोग समझते हैं, लीव्स के साथ साथ branches, buds, flowers and fruits को भी अपने साथ अटैच करता है। तो इनका काम है अटैचमेंट का, ठीक है। स्टेम का मेन काम क्या है? अटैचमेंट का। Stem bear leaves, branches, buds, flowers and fruits, ठीक है। अगर हम लोग बात करें तो स्टेम का मेन काम क्या होता है, ये तो हम समझ गए कि वो उनके साथ अटैच होता है। फिजिकल, फिजिकली आप समझ सकते हो, हाँ ये चीज़ें इनसे अटैच हैं तो ये स्टेम है। लेकिन आप ये कैसे समझोगे कि स्टेम का मेन काम क्या होता है? बेसिकली स्टेम जो करता है वो आपको मूवमेंट करने में हेल्प करता है वाटर एंड मिनरल्स का, ठीक है। स्टेम जो होता है वो मूवमेंट करने में हेल्प करता है, that is upward movement of water and minerals जो होता है लीव्स से और अदर पार्ट्स ऑफ प्लांट में स्टेम के द्वारा जाता है। तो स्टेम का रोल जो है वो काफ़ी इंटेंसिफाइड है इन केस ऑफ प्लांट। अब देखो, इसी को समझाने के लिए ना इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट दे रखा है, एक एक्टिविटी दे रखा है कि आप करो प्यारे बच्चों, आप करो और इस एक्टिविटी से कुछ निकाल के जनरेट करो, सोचो, ठीक है। तो ये काम तो आप करोगे नहीं, बस एक चीज़ समझ लेना, ये स्टेम होता है और ये स्टेम और लीफ के बीच में जो अटैच्ड होता है वो लाइन, उसको पेटियोल कहते हैं, और जो आउटर कवरिंग सरकमफेरेंस है उसको लैमिना कहते हैं। इतनी चीज़ें अभी समझो, इतने के लिए काफ़ी है। और मैंने आपको बता दिया जो स्टेम होता है वो बेसिकली आपको हेल्प करता है वाटर एंड मिनरल्स को मूवमेंट करने में। इतना ही चीज़ समझना है। अब हम लोग बात करते हैं अपने पत्तों की, लीफ की। अगर हम लोग लीफ को समझें तो leaf usually petiole and lamina होता है। लीफ में पेटियोल एंड लेमिना होता है, मैंने अभी आपको जस्ट दिखाया। पेटियोल वैसे कनेक्शंस जो स्टेम को लीफ से कनेक्ट करते हैं, लेमिना आपके उसके आउटर सरकमफेरेंस हो गया, ठीक है। तो अगर हम लोग पेटियोल को समझें तो वैसे पार्ट ऑफ लीफ जिससे स्टेम अटैच्ड होता है वो पेटियोल हो गया। लेमिना की बात करें, the broad green part of the leaf is called lamina. आप इसके सरकमफ्रेंस से यहाँ से चले जाओ पूरी काउंट करते हुए, पूरे काउंट कर लो इसके सरकमफ्रेंस को, यहाँ से यहाँ तक, ये पूरा का पूरा लेमिना हो गया, ठीक है। अच्छा, एक कंसेप्ट मैं आपको यहीं पे बताता हूँ। एक होता है लैमिनेशन, लैमिनेशन, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, हमारे पास एक मैग्नेट है, ठीक है, एक हमारे पास मैग्नेट है, उसमें ना कभी कभी एडी करंट एक टर्म होता है, एडी करंट मतलब एक लॉ होता है Faraday law of electromagnetic induction. उससे क्या होता है, किसी भी मैग्नेटिक फील्ड को आप अगर किसी भी आ, किसी भी वायर को या फिर एक कंडक्टर को किसी मैग्नेटिक फील्ड में नॉर्थ साउथ में इसको रोटेट करवा दो ना, तो इससे ना इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाती है। कभी कभी ये इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेट के कोर में भी जनरेट होती है, मैग्नेट के कोर में जनरेट होती है, और वो डिपेंड करती है उसकी कितनी बड़ी मैग्नेट है। अगर जितनी बड़ी मैग्नेट होती है उतना ज़्यादा उस करंट की इंटेंसिटी होती है। और एक बात समझ लो, ये जो करंट होती है ना वो हमें चाहिए नहीं। अगर आपके घर में कोई अप्लायंसेस लगा है, कोई डिवाइस लगा है, उसमें अगर करंट ज़्यादा है किसी भी मैग्नेट के अंदर, तो वो डिवाइस को हार्म कर रही है, ठीक है। एक टर्म होता है हमिंग इफेक्ट, मैग्नेट के स्ट्रेंथ को, मैग्नेट के फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक को वो डिस्टर्ब करती है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ये करते हैं, चलो ये पता चल गया कि हमें अब दिक्कत आ रही है, हमारा जो मैग्नेट हमने यूज़ किया है उसमें एडी करंट फ्लो कर जा रहा है। तो हम लोग क्या करते हैं, उस मैग्नेट के पार्ट को लेते हैं। अब जैसे मान लो पहले एडी करंट ऐसे फ्लो कर रहा था, पूरा सर्कुलेटिंग करंट होता है तो वो अंदर में फ्लो कर रहा था। आपको बहुत रिसर्च नहीं करना है, बस जानना है। हम लोग क्या करेंगे, हम इसको जब मैंने बता दिया कि इसकी जो स्ट्रेंथ है उसको कम करो, तो हमने उसको लैमिनेट कर दिया, मतलब पूरे मैग्नेट को ऐसे ऐसे क्रॉस करके उसके बीच में थीन सीट ऑफ माइका या पेपर को लगा दिया। अब क्या हुआ, यही जो एडी करंट था ना वो छोटे छोटे शेप में बदल गया, ठीक है, इसकी स्ट्रेंथ कम हो गई। तो अब जब ये छोटे छोटे हो गए तो ये किसी का कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे, तो इसी को कहते हैं लैमिनेशन, ठीक है। और ये हुआ एडी करंट। तो ये बेसिक कंसेप्ट है, कभी एग्जाम में आ जाए तो उसको यूज़ कर लेना, नहीं आए तो फिर कोई बात नहीं है। तो अभी हम लोग लीफ पे थे, पेटियोल और लैमिना को समझ गए, ठीक है। चलिए अब हम लोग बेसिकली स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो basically lines on leaf are called veins. ये जो लाइंस बने हुए हैं पतले पतले, ये हो गए वेंस, ठीक है। और इसी तरीके से और हम लोग समझ लेते हैं, prominent lines in the middle of the leaf is midrib, जो बीच में जैसे ये लाइन जा रखा है, और एक मिनट, हाँ ये इस तरीके से लाइन जा रखा है ना बीच बीच लीव्स पे, तो ये बीच वाला जो हो गया ना, ये हो गया मिड रिब, मिड रिब, ठीक है। और जो छोटे छोटे उसके साथ में जो वेंस जा रहे हैं ना, वो नॉर्मल वेंस कह लिए उसको हम लोग। ये जो डिजाइन है कंप्लीटली लीफ का, इसको हम लोग लीफ वेनेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? Leaf venation. आप एनसीईआरटी खोलना, आपको अगर ये चीज़ें टर्म ना मिले तो मेरा नाम बदल देना, मतलब मेरे चैनल का नाम बदल देना, मेरे नाम तो जानते नहीं हो। चलो क्लियर है। अब हम लोग बात करते हैं, एक होता है रेटिकुलेट वेनेशन।
रेटिकुलेट वेनेशन का मतलब क्या होता है? Net like venation on both side of the midrib. ये जो कंप्लीट स्ट्रक्चर है इसी को रेटिकुलेट वेनेशन कह सकते हो आप। अगर हम लोग पैरेलल वेनेशन की बात करें, वेंस जो होता है वो जो वेंस है ये, ये इस दोनों के बीच का जो पार्ट हो गया, तो देख, हमेशा आपको दिखेगा कि पैरेलल है, पैरेलल दिखेगा, तो इसी को हम लोग पैरेलल वेनेशन कहते हैं। इतना ज़्यादा जरूरत नहीं है, लेकिन इतना समझना कि वेनेशन जो है वो लीफ से रिलेटेड है, ठीक है। अब लीफ का मेन काम क्या होता है भाई? लीफ का काम तो बहुत बहुत ही तगड़ा काम होता है। क्या काम होता है? देखो मैंने आपको जो अभी जो जो टर्म एक्सप्लेन किया वो क्या था, पैरेलल वेनेशन मैंने कर दिया, फिगर 1.4.10। देखो ये हो गया मिडरिब जो बीच से गया, ये हो गया साइड वाला वेंस, क्लियर है। तो लीफ वेनेशन आप समझ गए, पैरेलल वेनेशन आपको समझ में आ रहा है, ये दो जो चल रहा है उसके बीच का, क्लियर है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। देखो अभी तक मैंने जितनी चीज़ बताई, लीफ वेनेशन हो गया, रेटिकुलेट हो गया, मिडरिब हो गया, वेंस हो गया, सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, क्योंकि इसको मैंने ऑलरेडी प्रिपेयर किया है, पहले रीड किया है, उसके बाद मैं आपके पास आया हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं बस ठीक है मैं इसको पढ़ा सकता हूँ डायरेक्टली भी, लेकिन डायरेक्टली पढ़ा के फ़ायदा नहीं है, उस पर टाइम नहीं लगता। जो भी हरी में है वो थोड़ा सा पेशेंस दिखाएं, क्योंकि ये चीज़ों को थोड़ा पढ़ने में समय लगता है। चलिए अब हम लोग फंक्शन की बात कर लेते हैं। लिव्स का मेन काम क्या होता है? लिव्स करता है आपको वाटर वेपर को लिव आउट करता है प्लांट से, ये इसका मेन काम है। और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, ये प्रोसेस ध्यान रखिएगा, इस प्रोसेस को कहते हैं ट्रांसपिरेशन, ट्रांसपिरेशन, ठीक है। तो ट्रांसपिरेशन कहते हैं उस प्रोसेस को। ये सारी एक्टिविटीज़ से आपको देखने को मिल जाएगी, जो भी एक्टिविटीज़ हैं आप एक बार रीड कर लेना। देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप हर चीज़ को पढ़ो, क्योंकि ये बच्चों वाली बात हो जाएगी फिर, जो क्लास सिक्स सेवन के बच्चे होते हैं आपको नहीं पढ़ना, आपको उसमें से एक्सट्रैक्ट करना है। तो ये ट्रांसपिरेशन प्रोसेस आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है। ग्रीन लीव्स जो होते हैं वो फूड बनाते हैं, किस प्रोसेस से? फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से। किसको यूज़ करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करते हैं और वाटर को यूज़ करते हैं सनलाइट के प्रेजेंस में। देखिए क्लास सिक्स के एनसीईआरटी है तो मैं उसी लेवल पे बात करूंगा, आगे और इंटेंसिफाई कर दूंगा इसको, ठीक है। तो फोटोसिंथेसिस की अगर बात करें, फोटोसिंथेसिस की अगर बात करें तो यूज़ क्या क्या होता है? CO2 plus water in presence of sunlight, ठीक है। चलिए तो ये समझ में आ गया। अगर हम लोग रूट की बात कर लें, नेक्स्ट टॉपिक जो होगा, स्टेम समझ गए, लीफ समझ गए, अब आता है हमारा रूट। अगर आपकी रूट अच्छी है तो आपके प्लांट्स अच्छे होंगे, आपके स्टेम अच्छे होंगे, सारे अच्छे होंगे। रूट्स क्या करता है? रूट्स जो होता है वो वाटर को एब्जॉर्ब करता है और मिनरल को भी एब्जॉर्ब करता है सॉइल से। यहाँ पे लिखा है पहेली और बूझो, ये सब बच्चों के लिए है, एंजॉय करो, ठीक है। तो बेसिकली जो रू-, जो रूट्स का काम होता है वो वाटर को एब्जॉर्ब करता है और मिनरल को एब्जॉर्ब करता है सॉइल से। वाटर में अगर हम लोग बात करें रूट की, तो वो प्लांट जो है वो सॉइल से फर्मली अटैच्ड है, जिसके कारण वो स्टैंड अप है, तो इसको कहते हैं एंकरिंग ऑफ द प्लांट। तो प्लांट में वो एंकर्ड भी है रूट्स की हेल्प से, आप कह सकते हो सॉइल में।
क्लियर है? अब बात करते हैं रूट जो होता है वो दो तरीके का होता है मेनली। एक होता है आपको tap, tap root. Tap root कहने का क्या मतलब हो गया? टैप रूट कहने का हो गया मेन रूट। रूट में दो तरीके हो गए, एक टैप रूट हो गया जिसको आप कहते हो मेन रूट, एक होता है आपको फाइब्रस रूट और इसको आप सेकेंडरी रूट कह सकते हो। ठीक है, हम लोगों ने पहले ही डायग्राम में देखा था मेन रूट कौन है और फाइब्रस रूट कौन है या सेकेंडरी रूट कौन है। ठीक है, आप एक बार रिविजिट करके इसको देख सकते हो। ठीक है, आप देखो primary root and secondary root हो गया मेन रूट सिस्टम में, पूरा कंप्लीट रूट सिस्टम में। ठीक है, चलिए अब देखिए जो प्लांट्स होते हैं ना, उनकी लीव्स जो होती है, लीव्स प्लांट्स जिनकी लीव्स रेटिकुलेट होती है वेनेशन, रेटिकुलेट वेनेशन ज़्यादा सपोर्ट करती है, उनके पास टैप रूट्स होते हैं। अगर प्लांट्स जिनकी लीव्स पैरेलल वेनेशन शो करती है उनकी फाइब्रस रूट ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। हालांकि देखने को तो मिल जाएगी आपको दोनों, लेकिन जो पैरेलल वेनेशन शो करेंगे वो फाइब्रस रूट दिखाते हैं, वो उसमें उनमें उनमें पॉसिबिलिटी होती है कि फाइब्रस रूट ज़्यादा देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए तो ये हो गया। अब हम लोग बात करते हैं रूट्स की हो गई। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारा हो जाएगा टाइप्स ऑफ रूट्स। तो हम लोगों ने अभी देखा, एक फाइब्रस रूट हो गया, एक टैप रूट हो गया, एक लेटरल रूट हो गया। ठीक है, चलिए अब हम लोग फ्लावर्स की बात कर लेते हैं। फ्लावर्स की जब भी बात हो तो आपको दो चीज़ समझना है। सबसे पहले पार्ट्स उसके कौन कौन से होते हैं, एक होते हैं सेपल, एक होता है पेटल, फिर stamen and pistil. Sepal, stepal, stamen and pistil. आप देखो पेटल्स क्या हुआ है, पेटल्स मतलब जो फूल आप देखते हो फ्लावर्स के, उसके ऊपर के जो छिलके होते हैं या फिर उनके पंखुड़ियाँ कह लो। सेपल्स देख लो, जो आउटर ग्रीन कवरिंग होता है ये वो सेपल्स हो गया, ध्यान से समझना। ठीक है, और क्या क्या होता है प्लांट्स के अंदर, अगर हम लोग फ्रूट फ्लावर के अंदर जाएंगे तो फ्लावर के पार्ट्स में देखोगे तो एंथर मिलेगा, फिलामेंट मिलेगा, पेटल मिलेगा, ओव्यूल मिलेगा जो कि सीड बनता है, फिर सेपल मिलता है, फिर हम लोग अगर और समझे तो स्टिग्मा मिलेगा, स्टाइल मिलेगा, ओवरी मिलेगा। इसी को स्टेप पिस्टल कहते हैं, वो एक चीज़ हम लोग समझते हैं। ठीक है, चलिए हम्म अब आप क्या करो, सेपल्स एंड पेटल्स को रिमूव करो। जब आप सेपल्स एंड पेटल्स को रिमूव करोगे तो आपको स्टामेन के पार्ट्स दिखेंगे, स्टामेन, एंथर एंड फिलामेंट आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, स्टामेन जो होता है वो एंथर एंड फिलामेंट देखने को मिलेगा। उसी में पिस्टल भी होता है एक फ्लावर का। पिस्टल में कौन कौन से पार्ट होते हैं, stigma, style and ovary, female part of the plant. हालांकि इस पे हम लोग और डिटेल में बात करेंगे फ्लावरिंग सिस्टम में, बायो में। जैसे जैसे हमारा चैप्टर आगे बढ़ेगा और डिटेल में आते चला जाएगा। अभी क्लास 6 है, उसी लेवल पे हम बात करेंगे। ठीक है, मैं चाहूँ तो अभी इसको कंप्लीट डिमेंसिफाई कर दूँ, कंप्लीट सिंप्लीफाई कर दूँ, लेकिन उसका कोई यूज नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि हम लोग इसको और आगे बढ़ते ही जाना है इसमें। ठीक है, अगर इनर मोस्ट पार्ट की फ्लावर की बात करें तो उसको पिस्टिल कहते हैं। पिस्टिल मैंने आपको बताया इसमें क्या क्या होता है, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवेरी होता है। स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवेरी होता है, ठीक है। बेसिकली ये female part of the plant हो जाएगा, जहां पे आपको ओव्यूल बनेगा जो कि एक सीड बनता है। क्लियर है? तो आप देख सकते हैं अगर हम लोग पिस्टिल की पार्ट की बात कर लें तो स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवेरी। जब पूरी छील दोगे फ्लावर्स के पूरे सेपल्स एंड पेटल्स को तो आपको इस तरीके का शेप देखने को मिलेगा। क्लियर है? अब देखिए ये फ्लावर हो गया, ये हो गया पिस्टिल, ये हो गया उसके ऊपर डॉट डॉट एंथर्स, और ये हो गया स्टामिन्स जो कनेक्टेड है ट्यूब्स लाइक स्ट्रक्चर। ठीक है, पॉलिनेशन भी होता है जिसमें बर्थ होता है सीड का, वो हम लोग समझेंगे। चलिए अब अगर हम लोग ओवेरी के अंदर जाएं तो ओव्यूल्स देखने को मिलेगा आपको। ठीक है, तो अभी बस बेसिक इंट्रोडक्शन है, इसमें बहुत ज़्यादा इन, इन करने की जरूरत नहीं है। हम लोग आगे समझेंगे कैसे पॉलिनेशन प्रोसेस होता है। एंथर से पॉलिनेशन में क्या होगा, एंथर से स्टिग्मा, एंथर से stigma, that is male part of the plant से, फ्लावर से female part of the plant pollination होता है। पॉलिनेटिंग एजेंट कोई भी हो सकते हैं, हाउस फ्लाई हो सकते हैं, फिर बीज हो सकते हैं। ठीक है, इससे क्या होता है, पॉलिनेशन प्रोसेस होता है। पॉलन ग्रेन्स को ये उठाते हैं अपने पैरों से और फिर एंथर से जाके स्टिग्मा पे रखते हैं। ठीक है, यहाँ पे दो टर्म आता है, सेल्फ पॉलिनेशन, क्रॉस पॉलिनेशन, वो सब हम लोग आराम आराम समझेंगे। अभी ये चैप्टर कंप्लीट हुआ तो क्या आप इस बात को समझ सकते हो, क्लाइंबर्स के बारे में बता सकते हो, कंडक्ट, क्रीपर्स, फाइब्रस रूट्स, ठीक है, herbs, lamina, lateral roots, midrib, ovule, parallel venation, petal, petiole, photosynthesis, pistil, reticulate venation, sepal, shrubs, stamen, taproot, transpiration, seed, trees and veins. क्या आप इतना आंसर कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। तो ये आंसर हो गया 4। आप क्या करना, 6 से लेकर 12 तक की या 10 तक की बुक पहले खरीद लो। उसके बाद मैं जो भी चैप्टर बता रहा हूँ उसमें आप एक काम कर सकते हो, उसके जो एक्सरसाइज दे रखे हैं वो कर सकते हो, उतना काम आपको करना होगा। ठीक है, तो this is all about chapter number 4, getting to know the plant. Basic, basic introduction था, क्योंकि बेसिक इसलिए था क्योंकि ये क्लास 6 की NCERT है। Thank you so much.